बाकी का आप किसी का पे मत करो, आपको कोई ज़रूरत नहीं है उनका नाम याद रखने की। पूरी यहाँ पे हेडेक खत्म हो जाएगी आपकी, चाहे बीस ऐप हो, चाहे तीस हो, एक करोड़ हो, दस लाख हो, या तो आप इनके बाप बन जाओ या वो आपके बाप बन जाए। दोस्तों यहाँ पे अगर आपने इतनी बड़ी गलती कर दी है, मतलब गलती ये कर दी है, आपने एक ऐप से लोन लिया, फिर दूसरे से ले लिया, तीसरे से ले लिया, ऐसे करते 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 आपने पंद्रह, बीस, चौबीस या आपने इससे भी ज़्यादा LOAN APP से लोन ले लिया है। अब आपकी पक गई है खिचड़ी। अब नहीं समझ में आ रहा है कि किसका लोन पे करूं, किसका नहीं करूं, कौन सा LOAN APP वाला जो है पैसे मांग रहा है, कौन सा नहीं मांग रहा है, क्योंकि आपके पास अब इकट्ठे मैसेज आ रहा है, सभी रिकवरी एजेंट के मैसेज आ रहे हैं, कॉल आ रहे हैं, आपको यही समझ में नहीं आ रहा है, आधी ऐप्स के आपको नाम नहीं पता है। अब खिचड़ी पक चुकी है, सब कुछ मिक्स हो गया, मैं क्या करूं, किसका पे करूं, किसका नहीं करूं, बहुत प्रताड़ित हो रहे हैं। क्योंकि ये समस्या मेरे पास इतनी आ रही है, हर रोज़ मेरे पास दो तीन समस्याएं ऐसी आती हैं कि सर मेरी बहुत ज़्यादा ऐप्स हैं, कोई पंद्रह बोलता है, कोई दस बोलता है, कोई चौबीस बोलता है, कोई कोई तो पैंतीस चालीस तक का बोलता है कि सर अब समझ में नहीं आ रहा मैं क्या करूं, मैंने सर लोन तो ले लिया है, अब यही समझ में नहीं आ रहा कौन सी ऐप का कॉल कर रहा है कोई बंदा, कोई ऐसा कोई कर रहा है, समझ में ही नहीं आ रहा है किसका क्या करना है, समझ में नहीं आ रहा है। तो आज इसी पे मैं पूरी जानकारी दूंगा कि अगर आपने मतलब इतनी सारी LOAN APP से लोन ले लिया, आपको उसकी गिनती ही नहीं पता, मतलब पच्चीस, पचास, सौ, डेढ़ सौ, छः सौ, सात सौ, आठ सौ, चाहे हज़ार ऐप से लोन ले लिया, तो ऐसे में आप क्या करेंगे, क्या कदम उठाना है, तो उसके लिए आपको ये वीडियो लास्ट तक देखना है, चैनल सब्सक्राइब करना है, बेल आइकन दबा देना है, ताकि मेरी किसी भी वीडियो का नोटिफिकेशन आपको समय से मिल सके। तो दोस्तों अब बात कर लेते हैं अर्निंग ऐप की। सबसे पहले तो यहाँ पे बता दूं, अगर आपको ये पार्ट पसंद नहीं है अर्निंग वाला तो आप इसको स्किप करके आगे बढ़ सकते हैं, सिंपल सी चीज़ है, ठीक है ना। तो यहाँ पे आप अगर पैसा कमाना चाहते हैं, मैं आपको एक ऐप के बारे में बताऊंगा, बाकी सेम टू सेम आपको सारी ऐप में वही काम करना है, ठीक है। ऐसी पांच ऐप थे तो एक ऐप के बारे में बताऊंगा, आप उसको समझ लो, बाकी सब में वही काम करना है। मैं बात करूंगा icici direct की। डिस्क्रिप्शन में लिंक दिया हुआ है, आप मेरे लिंक पे क्लिक करें। लिंक पे क्लिक करते ही आधार कार्ड, पैन कार्ड लगा के सिंपली आप ACCOUNT OPEN कर लीजिए। ACCOUNT OPEN करते ही मुझे दो सौ रुपये मिल जाते हैं, उसके बाद मुझे साढ़े तीन सौ रुपये और मिल जाएंगे अगर आप कोई पहला ट्रेड कर लेते हैं। और पहला ट्रेड करना बहुत ज़रूरी है, उसमें आप ही का बेनिफिट है। बेनिफिट ये है कि अगर आप कोई भी अर्निंग करते हैं ऐप के जरिए से, मान लीजिए अपना लिंक भेज के कोई भी अकाउंट खुलवाते हैं, कोई भी पैसा आता है आपके अकाउंट में, तो आप अपने बैंक में जब तक उसे विड्रॉल नहीं कर पाएंगे जब तक आप कोई भी ट्रेड नहीं कर लेते। अब यहाँ पे पहला ट्रेड करना ज़रूरी है। कोई भी ट्रेड कर लो भाई, कोई भी कंपनी का, मैं आपको सजेस्ट करूं आप वोडाफोन आइडिया कर लो, सबसे सस्ता ट्रेड है, मात्र बीस रुपए के अंदर आप निपट जाओगे।
ट्रेड करने से आपका ही बेनिफिट हो गया, मेरा भी हो गया, मुझे साढ़े तीन सौ रुपये मिल जाएंगे, आपका अर्निंग का जितना पैसा होगा आप अपने बैंक में ट्रांसफर कर पाएंगे। अब यहाँ पे सेम टू सेम सारी कंपनियों में यही काम करना है। अब किसमें कितना मिलेगा मैं ये बता दूं आपको। गिरो में 500 मिल जाएंगे, fisdom में 300, धन में 250, फाइव पैसा में 250 और सबसे ज़्यादा upstox में 800 रुपये से लेके 1200 रुपये तक का आपको मिल जाएंगे ट्रेड कराकर। यहाँ पे अच्छा खासा पैसा कमा सकते हैं। सबसे पहले इसमें आप खुद का ACCOUNT OPEN कराइए, फिर दूसरों को लिंक शेयर करके ACCOUNT OPEN कराइए और जो पूरी मैंने प्रक्रिया प्रोसेस बताई है वो उनको समझाइए। एक व्यक्ति के आप सारे अकाउंट खोल लीजिए तो आप कम से कम उससे दो हज़ार रुपये लेके उठेंगे। घर में तीन लोग हैं, पाँच लोग हैं, सबके अकाउंट खोल डालो, अच्छा खासा पैसा कमाओ। पाँच से दस हज़ार रुपये आप घर बैठे कमा सकते हो बिना किसी मेहनत के। दोस्तों अब हम बात कर लेते हैं अपने मुद्दे की। मुद्दा हमारा यह है कि आपने एक लोन चुकाने के चक्कर में दूसरे से ले लिया, तीसरे से ले लिया, मतलब ऐसे करते करते आपकी LOAN APP की संख्या बहुत हो गई है, बहुत हो गई है, दस हो गई, बीस हो गई, पंद्रह हो गई या उससे ज़्यादा हो गई, सौ हो गई, दो सौ हो गई। कोई टेंशन वाली बात नहीं है। आपको सिंपली यहाँ पे एक काम करना होगा, यहाँ पे कोई भी दिक्कत नहीं है। मान लीजिए आपने बहुत सारी LOAN APP से लोन ले लिया, मान लीजिए आपने करीब बीस LOAN APP से लोन ले लिया है और उसमें से कुछ रजिस्टर्ड भी है कुछ नहीं भी है। अब आपके दिमाग में पक गई है खिचड़ी। अब वो जितने भी रिकवरी एजेंट है आपको इकट्ठा कॉल कर रहे हैं, इकट्ठा मैसेज कर रहे हैं, लोन पे करो। अब आपको यही पता नहीं चल पा रहा है कौन हमें जो है कॉल कर रहा है, किसका देना है किसका नहीं देना है, कौन रजिस्टर्ड है या नहीं है, और आधे से ज़्यादा आप नाम भी भूल चुके हो। तो यहाँ पे सिंपली आपको एक तरीका अपनाना है, आपको और कोई काम नहीं करना है, ना आपको ज़्यादा बुद्धि चलानी है, ना दिमाग चलाना है, ना ही LOAN APP के नाम याद रखने हैं, कुछ भी नहीं करना है। देखिए आपने मान लीजिए बीस LOAN APP से लोन ले लिया, आप ऐसी दलदल में फंस चुके हैं कि आपकी जो LOAN APP से लोन लेने की संख्या है वो बीस हो गई है, टोटल बीस LOAN APP है। तो आप एक काम करें, अपना cibilscore चेक करें, उसमें देखें कौन कौन से लोन्स हैं जो एक्टिव दिखा रहा है, ठीक है, वो कौन कौन सी ऐप्स हैं जिनकी उसमें एन बी एफ सी दिखा रहा है। मान लीजिए बीस में से चार ऐप ऐसी हैं जो रजिस्टर्ड हैं, तो वो सिविल में ज़रूर अपडेट करेंगे, सिविल में ज़रूर दिखाई देगी, ठीक है। तो आप अपना सिविल रिपोर्ट चेक करिए, जो जो लोन एक्टिव दिखा रहा है उनका आप पे कर दीजिए और बाकी का आप किसी का पे मत करो। आपको कोई ज़रूरत नहीं है उनका नाम याद रखने की, कब लिया था, क्या किया था, क्या नहीं किया था, क्योंकि फर्जी LOAN APPS का आपको लोन देना ही नहीं है। आप तब देते जब वो रजिस्टर्ड होते, वो आपके सिविल को ख़राब कर नहीं सकती, सिविल में अपडेट कर नहीं रही है, पुलिस केस कर नहीं सकती, कोर्ट का मैटर कुछ कर नहीं सकती और घर पे आ नहीं सकती, वो कुछ कर ही नहीं सकती, तो आप उनका लोन क्यों पे कर रहे हो? आपकी पूरी यहाँ पे हेडेक खत्म हो जाएगी। आपकी चाहे बीस ऐप हो, चाहे तीस हो, एक करोड़ हो, दस लाख हो, बीस लाख हो, आप अपना सिविल चेक करो और एक्सपीरियन होता है वो भी चेक कर लो, इनका आप स्कोर चेक कर लो कि हाँ भैया मेरा ये ये लोन एक्टिव है, उसको पे कर दो, वो तो पे करना पड़ेगा, वरना आपका सिविल आगे चल के डाउन कर देंगे ये लोग। अगर रजिस्टर्ड कंपनी हुई तो, तो आपको कभी लोन नहीं मिलेगा किसी भी रजिस्टर्ड कंपनी या बैंक से। तो इसलिए यहाँ पे ये बोल रहा हूँ कि आप अपना बस cibilscore चेक करो, अगर रजिस्टर्ड कंपनी होगी तो उसका लोन एक्टिव होगा, उसका आप पे कर दो, और आप पे कर दोगे कोई दिक्कत नहीं होगी, उनसे आपका उनका कलेश खत्म। फिर जो बची फर्जी कंपनियां, आपको उनका नाम याद रखने की जरूरत ही नहीं है, भाड़ में जाएं, उनकी ऐसी की तैसी। उनका तो बस एक ही तरीका है, कॉन्टैक्ट उसको MANAGE करो, MANAGE करो, उनको समझाओ, और वो जितनी कॉल करें करने दो, सिम फेंक दो तोड़ ताड़ के, कॉन्टैक्ट उसको समझा दो, इतना कह दो कि अगर मेरे नाम से कोई कॉल करे तो कह देना भैया वो मर गया, मैं नहीं जानता उसे, उसी से निपटो जाके, हमें नहीं पता, मुझे परेशान मत करो। कॉन्टैक्ट वालों को ऐसा करके समझा दो कि मेरे नाम से कोई कॉल करे तो ये कह देना, अपना सिम तोड़ ताड़ के फेंको, कुछ भी करो, ठीक है ना। बस कॉन्टैक्ट उसको कैसे भी करके आपने संभाल लिया तो आपको किसी भी चीज़ की जरूरत नहीं पड़ेगी, ना ही आपको साइबर क्राइम जाना है, ना ही किसी और के सामने हाथ फैलाने पड़ेंगे, आप अपनी समस्या से खुद निपट सकते हैं। आपको होता है मेरी भी जरूरत ना पड़े, क्योंकि दोस्तों यहाँ पे अगर किसी से दिक्कत है वो है रजिस्टर्ड कंपनी, क्योंकि वो आपका सिविल भी ख़राब कर सकती है, और सिविल ख़राब हो गया तो आपको कभी लोन नहीं मिलेगा, तो आप उनका लोन पे कर दो। बाकी ये फर्जी कंपनियों का मैं तो हमेशा से हर वीडियो में बोलता हूँ, चाहे आपने लोन लिया है या नहीं लिया, इनका एक पैसा मत दो, ये आपका कुछ नहीं कर सकती हैं। और दबा के इन्हें आप गालियाँ दो, और इनको इतनी गालियाँ दो, या तो आप इनके बाप बन जाओ या वो आपके बाप बन जाएं, गाली देने में माहिर हो जाओ, इनको इनकी अकल ठिकाने आ जाए, ये सारी चीज़ें भूल जाएंगे, इनके कान से खून निकाल दो, इतनी गालियाँ दो इनको, तभी इसका कुछ इलाज हो सकता है। यहाँ पे आपको किसी प्रकार की टेंशन लेने की जरूरत नहीं है कि हाय मैंने 25 LOAN APP से लोन ले लिया है, या 20 से ले लिया, या 23 से ले लिया, या 100 से ले लिया है, कोई टेंशन नहीं है। रजिस्टर्ड कंपनी से लिया है उसका पे कर दो आप, ये तो मैं कह रहा हूँ, ये तो आपको करना पड़ेगा। अपना सिविल चेक करो, जो भी रजिस्टर्ड कंपनियां दिखे, एक्टिव लोन दिखे, उनका पे कर दो खटाक से, और बाकी सबकी ऐसी की तैसी, एक पैसा मत दो इनका, कोई भी पैसा देने की जरूरत नहीं है। जितनी भी फर्जी LOAN APP से कोई पैसा मत दो, आपको कोई टेंशन नहीं है कि भैया मैंने 20 LOAN APP से लोन ले लिया है, मैं बर्बाद हो गया, मैं ऐसा कर लूँगा वैसा कर लूँगा, कोई फिक्र करने की ज़रूरत नहीं है। तो ये थी सिंपल सी ट्रिक। ना ही आपको उनसे लोन एग्रीमेंट लेटर मांगना है, ना ही सेटल लेटर मांगना है, ना ये लव लेटर मांगना है, कुछ नहीं मांगना है, बस अपना सिविल चेक करो। अगर सिविल में वो अपडेट कर ही नहीं रहे हैं तो किस बात की टेंशन, सिविल खराब कर ही नहीं पाएंगे। हमको सबसे बड़ी टेंशन या दिक्कत तब होती है यार सिविल खराब हो गया तो लोन नहीं मिलेगा। अभी फर्जी कंपनियां सिविल में शो ही नहीं कर पा रही हैं, चढ़ा ही नहीं पा रही हैं, रिकॉर्ड कुछ दे ही नहीं पा रही हैं, वो है ही फर्जी तो क्या देंगी। रजिस्टर्ड कंपनी सिविल खराब करेगी, उस चीज़ की दिक्कत होती है, इसलिए भैया हमको डर के मारे पे करना पड़ता है, वरना आगे तक की हमारी फाइनेंशियल डेथ कर देंगे, हमें कहीं लोन नहीं मिल पाएगा। तो दोस्तों आप पूरी बात समझ गए होंगे कि आपने कितनी भी LOAN APP से लोन लिया है तो यहाँ पे आप इस चीज़ से, इस टेक्निक से, इस आइडिया से आप पूरा पता कर सकते हैं कि हमें किनका लोन पे करना है किनका नहीं, और फर्जी कंपनी का तो करना ही नहीं है, तो उनकी टेंशन क्यों लोगे। हमें हमें उनका हिसाब ही नहीं रखना है, बात ही खत्म हो गई। हमें तो एक रजिस्टर्ड ऐप का करना है, वो हम सिविल में देख के चेक करके उनका पे कर देंगे। तो ये था तरीका, बस अपना सिविल चेक कर लो, सिविल से आपका सब कुछ क्लियर हो जाएगा, किसका लोन देना है किसका नहीं। आपको कोई भी लव लेटर, कोई कागज पत्री नहीं मांगनी है, मत दो, हमें नहीं चाहिए, हम अपना सिविल खुद चेक कर लेंगे। सिविल में चढ़ाओगे तो आप ही का बेनिफिट है, नहीं चढ़ाओगे सिविल में तो आप ही का नुकसान है, हम पैसा देंगे ही नहीं, हमारा सिविल खराब होगा ही नहीं। अच्छी बात है, हमें पैसा देते रहो, सिविल में चढ़ाओ ही मत, तो कोई टेंशन वाली बात है ही नहीं। तो, तो दोस्तों यहाँ पे आपको सारी बात क्लियर हो गई होगी कि आपको किसका लोन देना है किसका नहीं देना है, चाहे कितनी भी LOAN APP से लोन ले लिया है, कोई टेंशन लेने की जरूरत नहीं है। तो दोस्तों अगर आप किसी भी LOAN APP से पीड़ित हैं, परेशान हैं, तो आप जो है साइबर क्राइम में कंप्लेन जरूर कराएं। और मुझसे डायरेक्ट बात करना चाहते हैं तो ये मुझसे डायरेक्ट बात करने का तरीका, कोई भी मन में डाउट है, सवाल है, प्रश्न है, निसंकोच आप मुझे कॉल करके पूछ सकते हैं। किसी भी तरह की परेशानी है तो आप मुझसे डायरेक्ट इस माध्यम से कॉल मी फोर ऐप के द्वारा बात कर सकते हैं। तो दोस्तों वीडियो कैसा लगा, वीडियो में दी गई जानकारी कैसी लगी, अच्छी लगी हो तो लाइक कर देना और कमेंट करके जरूर बताना ऐसी कौन सी LOAN APP है जो आपको प्रताड़ित कर रही है, परेशान कर रही है या उसको एक्सपोज कराना चाहते हैं तो आप मुझे टेलीग्राम पे सारा प्रूफ भेज सकते हैं। टेलीग्राम का नंबर आपको मेरे वीडियो के डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा। तो दोस्तों अब चलूंगा, लेकिन जाने से पहले हमेशा की तरह चैनल को सब्सक्राइब कर दे, बेल आइकन को प्रेस कर दे ताकि मेरी किसी भी वीडियो का नोटिफिकेशन आपको समय से मिल सके। अब मिलूंगा किसी नेक्स्ट वीडियो में किसी नेक्स्ट टॉपिक में, तब तक के लिए जय हिंद, वंदे मातरम, सत्यमेव जयते।